सब्सक्राइब कीजिए Af study class चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम कक्षा 9 गणित की प्रश्नावली 10.5 का क्वेश्चन नंबर 11 को हल करेंगे। पीछे वाली वीडियो में मैंने आपको प्रश्न नंबर 10 का हल बता दिया था। अगर वो वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको playlist का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप पीछे वाले सभी वीडियो देख सकते हैं। तो देखिए प्रश्न नंबर 11 को हल करते हैं। इसमें दिया गया है कि उभयनिष्ठ कर्ण एसी वाले दो समकोण त्रिभुज एबीसी और एडीसी है। हमें दो त्रिभुज दिए गए हैं और दोनों ही त्रिभुज समकोण हैं और दोनों का जो कर्ण है वो एसी है, इसलिए यहाँ पर उभयनिष्ठ कर्ण है, मतलब कि कर्ण भुजा एक है, वो दोनों त्रिभुज के काम में आ रही है। सिद्ध कीजिए कि सी ए डी और सी बी डी कोण बराबर है, ये दोनों कोण हमें बराबर सिद्ध करने हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चित्र बनाए हैं, इसमें चित्र है वो दिया नहीं गया तो ये खुद से बनाना पड़ेगा। पहले हम इस चित्र से समझते हैं क्योंकि ये वृत्त भी इस चित्र के बाहर नहीं है। ये वृत्त क्यों बनेगा इसका भी मैं आपको कारण बताऊंगा। तो यहां पर देखिए हमें दिया गया है कि एसी कर्ण है, तो ये ए सी ये कर्ण है और दो समकोण त्रिभुज है, एक तो ए बी सी, तो ये हो गया ए बी सी, और दूसरा है ए डी सी, ये ए डी सी। अब जो कर्ण भुजा होती है, ये कर्ण भुजा है, तो इसके सामने वाला ये कोण 90 डिग्री होगा और ऊपर वाले त्रिभुज में ये कर्ण है तो इसके सामने वाला जो कोण है ये 90 डिग्री होगा, मतलब कि ये 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री है, और एक त्रिभुज ऊपर है एक नीचे है, दोनों ही समकोण त्रिभुज है। सिद्ध हमें करना है कि सी ए डी कोण और सी बी डी कोण बराबर है, ये हमें सिद्ध करना है। तो इस चित्र में देखते हैं सी ए डी, ये हो गया सी ए डी, मतलब कि ये कोण, ये जो कोण है वो सी बी डी के बराबर है, ये सी, ये बी और ये डी, मतलब कि ये कोण, ये कोण और ये कोण हमें दोनों बराबर सिद्ध करने हैं। तो हमें दिया गया है कि ए बी सी व ए डी सी दो समकोण त्रिभुज है, ये हमें दो त्रिभुज दिए गए हैं जिनका उभयनिष्ठ कर्ण ए सी है और सिद्ध करना है सी ए डी कोण सी बी डी के बराबर है। इतना हमने यहां पर लिख लिया। अब बात करते हैं इसके उपपत्ति की। तो ये जो चतुर्भुज है ए बी सी डी, ये एक चतुर्भुज है और इस चतुर्भुज के अंदर डी कोण 90 डिग्री है और बी कोण 90 डिग्री है। तो कोई भी चतुर्भुज हो उसके अगर सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री हो जाता है तो वो चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है। तो अगर हम कोण बी और कोण डी का योग देखते हैं तो ये भी 90 है और ये भी 90 है और सम्मुख कोण है दोनों, तो इन दोनों का योग 180 डिग्री हो रहा है, इसलिए ए बी सी डी क्या है, एक चक्रीय चतुर्भुज है। तभी हमने यहां पर इसके चारों तरफ एक वृत्त बना दिया क्योंकि ये एक चक्रीय चतुर्भुज है। तो चलिए इसकी उपपत्ति लिखते हैं। उपपत्ति में हम सबसे पहले ये लिखेंगे कि चतुर्भुज ए बी सी डी में, चतुर्भुज ए बी सी डी में कोण बी 90 डिग्री है, कोण बी बराबर 90 डिग्री और कोण डी है वो भी 90 डिग्री है, कोण डी बराबर 90 डिग्री। अगर हम दोनों को जोड़ते हैं बी और डी को, तो हम लिखेंगे यहां पर कि कोण बी प्लस कोण डी, अगर हम दोनों को जोड़ते हैं तो 90 प्लस 90 आएगा, 90 प्लस 90, तो यह आ जाएगा कोण बी प्लस कोण डी बराबर 180 डिग्री। तो इस चतुर्भुज ABCD में कोण बी और कोण डी 180 डिग्री है, मतलब कि सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री हो रहा है। तो हम ये लिखेंगे कि ABCD एक चक्रीय चतुर्भुज है, इसलिए यहां पर लिखना है, इसलिए ABCD, ABCD चक्रीय है, चक्रीय है। ये चक्रीय चतुर्भुज है, तो यहां पर हमने एक वृत्त बना दिया। अब हमें एक तो ये कोण और एक ये कोण बराबर सिद्ध करना है। तो यहां पर देखिए ये चक्रीय चतुर्भुज है, ये वृत्त बना हुआ है। वृत्त में देखा जाए तो ये CD क्या है, एक जीवा है, और इसी जीवा द्वारा एक तो ये कोण बना हुआ है और इसी CD जीवा से एक ये कोण बना हुआ है। तो एक ही वृत्तखंड में जो कोण बनते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। मतलब कि अगर इस चित्र को हम अलग बनाएं तो ये वृत्त है और यहां पर ये है CD जीवा, CD। तो इस जीवा से एक तो यहां पर ये कोण बना हुआ है, इस तरह से ये कोण बन रहा है, और इसी जीवा से एक यहां पर ये कोण बन रहा है। तो ये क्या है, एक ही वृत्तखंड में बने कोण है। तो एक ही वृत्तखंड में जो कोण बनते हैं वो कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो हम ये लिख देंगे CAD, यहां पे लिखेंगे अब कोण CAD बराबर होगा CBD के, तो ये CBD के, कोण CBD के। इसका बस आपको एक कारण लिखना है कि एक ही वृत्तखंड, वृत्तखंड के कोण है, एक ही वृत्तखंड के जो कोण होते हैं वो कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, इसलिए CAD और CBD बराबर हो जाएंगे। ऐसा कब होता है, जब एक वृत्त के अंदर एक चतुर्भुज बना हुआ हो और उसके अंदर एक ही वृत्तखंड में कोण बने हुए होते हैं तो वो कोण बराबर होते हैं। यहां पर इस चित्र में वृत्त नहीं दिया गया, इसलिए हमने पहले ये सिद्ध किया कि ये एक चक्रीय चतुर्भुज है। उसके बाद में इसके एक चारों तरफ वृत्त बनाया और वृत्त बनाने के बाद ही हम यह सिद्ध कर सकते हैं कि एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। तो यहाँ पर इतना हमें पहले लिखना पड़ेगा, सिद्ध करना पड़ेगा ABCD एक चक्रीय चतुर्भुज है और चक्रीय चतुर्भुज के अंदर एक ही वृत्तखंड में जो कोण बनते हैं वो कोण बराबर होते हैं। तो इस तरह से प्रश्न नंबर 11 को सिद्ध करना है। तो मेरे ख्याल से आप ये क्वेश्चन हल करना सीख गए होंगे। फिर भी इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।